टेरा अग्रो बायोटेक का उदेश्य है किसानों का विकास और उनकी जमीन की उप्युक्त देखभाल क्रिशी कार्य के मुनाफे में व्रिधी और लागत पर नियंत्रन पाकर टेरा अग्रो अब राजिस्थान, हर्याना एवं गुजरात में प्रमानित है इन राजियों में अपने प्रशस्थ डीलर नेट्वर्क के जरिए टेरा अग्रो किसानों को रसायनिक से जैविक खेती की ओर बढ़ने में मदद करता है हमारी खेती का जैसे साल दरशाल डोज बढ़ता जा रहा है उसमें हमारी खर्चे भी साथ बढ़ रहे हैं और पैदावार हमें जो पहले आ रही थी वो सेम ही आ रही है तैरा कंपनी का जो बायो फास्फर शाता है ये मैंने ग्यों की फसल में भी लगवाया था जिसके काफी अच्छी रजल्ट रहे और इसका अभी ट्राइल हम कॉटन के ओपर लगा रहे हैं बहतर फसल एवं स्वस्थ जमीन के लिए टेराफोस और टेरापोटाश पहले ही उप्योग से पूरी तरह रहे हैं रसाइने खाद की जगह ले सकते हैं जोकी फॉस्फरस युक्त जैविक खाद है और्गनिक मैटर जो है वो अमारी दर्ती के लिए बहुत मुख्य चीज है प्रोम में आपको 10 परतिसत से 60-10-11 परतिसत तक फॉस्फरस अवलेबल होता है इसके अतिरिक्त इसके अंदर नाइट्रोजन भी है 0.4 परसेंट और बाकिया अधर मैटर भी है आज हमने आके देख्या तो काफी पोदमें अच्छा फुटान है अच्छा कलर है और हाइट भी अच्छी है जिसके डिएपी जो केमिकल वाड़ा है उसके वजाए इसमें काफी अच्छे रेजल्ट है सालों से यूरिया पे निर्भर मेनपाल को पून रूप से जैविक खेती करने में संकोच हो रहा था लेकिन अंत में उन्होंने सिर्फ आधी मात्रा यूरिया डालने का निर्ने लिया आज हम इस खेत के अंदर 10 किलो एग्रिमेक्स पला से 30 किलो यूरिया लगवा रहे हैं और उसके साथ साथ एक बायो सर्ट की सप्रे करवा रहे हैं एग्रिमेक्स में है क्याल्शियम, सल्फर, पोटैशियम और नाइट्रोजन जैसे आवश्यक पोश्यक तत्व एग्रिमेक्स मिट्टी के पीएच को बहतर बनाता है और कुछ ही सालों में पूरी थरह यूरिया की जगे ले सकता है इन परिणामों को निश्रित करने के लिए बायो सर्ट का चड़काव किया जाता है जो पसल को सुक्ष्म पोशक तत्व प्रदान करता है जो अर्गनिक फटिलाजर डाले थे उस खेत का विजिट किया तो केमिकल वाले के मुकाबले काफी सीनियर खेत लग रह रहा है इसके अंदर एक पोदे के वपर एक पोदे के उपर एक्पोदे के लगे हुए है उनकी साइज भी मोटी है और केमिकल वाले से एक फूट हाइट ज़्यादा है केमिकल वाले में टिंडों की साइज थोड़ी छोटी है परफॉर्मेंस जो अपने को बायो और्गनिक लगवाया है इसकी सबसे अच्छी है उपच की गुणवक्ता और मात्रा में महत्वपून सुधार के अलावा टेरा आग्रो के उत्पात फसल की विमारियां फैलने में भी रोक्थाम करते हैं जो ऑर्गनिक वाला था उसके तिंडे की साइज भी थोड़ी छोटी है और तिंडे उसके कम है अगनिक था टेरा कंबने खात वाले लगाई थी उसको में यह तीन कॉंट्रल कपाल जादा हुई तो इसमें सोड़ा सत्राइज पर मेरे को फालतु कमाई हुई आगे मैं फसल लगाँगों कोई फसल तो मैं और्गनिक खा टेरा कपनी का यूज़ करूँगा अटारी गाम में इसके मुकाबले में कोई भी फिल्ड नहीं था और मेरे को भी काफी कॉन्फिडेंस हुआ है आज खेत को देख करके तो इसलिए मैं हर फार्मर को ये सलाद दुगा कि आप बायो और्गनिक जादा से जादा अपनाए और बिल्कुल अच्छी फसल प्यार करें और इस प्रकार टेरा अग्रो बायो टेक अपने डीलर और किसानों को एक परियावरन हितेशी ख्रिशी परिवेश का निर्मान करने में अपना सयोग देता है